पहाड की ख़बरे आप देख रहे हो और आईए पहाड की ख़बरों की शुरुबात करेंगे हम रुद रुप्या कीस ख़बर के साथ जहां बारिश के बाद वे लैंसलाइट से केदारनाथ हाइवे डोली अदेवी फाटा के पास बंद हो गया है तेज बारिश के बाद पहा तो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं समय मौसम पहाड पर इस सवे खराब हो चुका है और देखिए अगर आप भी कई जूटियां बिदाने के लिए निकलने की सोच रहे हैं तो पहाड का रुक ना करें कि प्रचंड भारिश में लांड्सलेट का खत्रा रहता है पहाडी से पत्थर बोल्डर आ रहे हैं बीते कुछ दिनों आपने देखा कि नुकसान जनहानी का भी हुआ है बड़ी-बड़ी गाडियां शती ग्रस्त हो गई है और ऐसे में एक बार फिर से खबर उद्र प्रयाक से कोड़वार से खबर जहां पार कोड़वार समेत आसपास के पाड़ी इलाकों में बारिश के चलते मालन नदी उफान पर आ गई है और बड़ी जानकारी आपका पहुंचा रहे हैं नदी का जलस्तर बढ़ने की कारण कोड़वार भावर शेत्र का एक बार फिर से बाजार स सीधा संपर्क कट गया है पिछले साल नदी में आई बार के चलते नदी पर बना पुल धराशाई हो गया था जिसके बाद से ही भावर शेत्र की बड़ी आवादी को आने जाने में बहुत दिक्कत हुई थी वही नदी का जलसर बढ़ने से कोड़वार सिर्कुल जाने वाल बागेशों में देडरात हुई मुस्लाधार बारिश से गोमती सर्यू नदियां उफान पर आ गई है नदियों का उफान देखते हुए नदी किनारे रहने वाले लोगों को अलर्ट कर दिया गया है एतियात के तोर पर पुलिस फाया ब्रिगेट तैनात कर दी गई है कपको और गरुड में भी मुस्लाधार बारिश होने से बरसाती नाले उफान पर है अब आपको बताते हैं लगातार हो रही बारिश के बाद पहाड़ों पर लोगों के लिए बारिश आवत पनगरी है हरद्वार में बारिश के बाद शेहर के जादतर इलाकों में पानी जमा हो ग गाड़ियां डूबी हुई नजर आ रही हैं बारिश के बाद जमा हुए पानी में गाड़ियां रुक गई हैं पानी से रफ्तार पर पूरी तरह से ब्रेक लग गया है मैं आपको बताएं कि उत्राखन के छे जिलों के लिए मौसम बिभाग में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है मौसम बिभाग के अनुसार दैरादू, नेनिताल, पौरीच, अबावर, गमसिंग नगर और हरिद्वार में आज भारी बारिश का अनुमान है जबकि चार जुलाई तक पूरे प्रदेश में बारिश रहेगी किदारना धाम में इस बार फिर से एवलांच आया है किदार मंदिर के पीछे पहाडी पर बर्फ का सफेद गुबार दिखाई दिया है जानकारी के मताबिक ये एवलांच गिरने का वीडियो है और इस तरह के एवलांच अक्सर गिरते हुए देखे जा रहे है उदर ननी ताल में बारिश से कई जगों पर लैंड सेल का खतरा बना हुआ है बल्या नाला, चाइन पिक, टिफिन टॉप की पहाड़ी से खतरा बना हुआ है हाला कि बल्या नाले में निर्मानकारी शुरू जरूर किया गया है लेकिन उस पर भी खतरा बना हुआ है इसके साथ ही आपको बताएं कि शहर में आवागड के साथ ठंडी सड़क और दूसरे स्थानों पर भी बारिश में लैंड सेल का खतरा है रववार को अलग अलग घटनाओं में दो युकों की पानी में डूबने से मौत हो गई पहला बाकिया देरादून से आया जहां अभी मन्यू क्रिकेट अकार्मी के पास में गुनियाल गाउं में एक नदी वहां से लगती है वहां पर ये 18 साल के लड़के का शव बरामत किया गया है नदी में तैरता हुआ ये शव देखा गया है और नदी में तैरने से ही मौत हुई है जो जानकारी में पही है SDRS की टीम में शव को बरामत किया है दूसरी घटना चंपावत जिले के ओखर डूंडा की है जहां एक 17 साल का लड़का जरने में नहाने गया था और तब ही दूप गया दोनों शव को SDRS की टाफी मश्रक्त के बाद बरामत किया और यह बागे बढ़ता को बताते हैं देश में अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे तीन अपराधिक कानून आज से बदल गए हैं संसर से पारित तीन कानून आज से पूरे देश में लागू हो गए हैं IPC अब भारतिय न्याय सहिंता के तौर पर जाना जाएगा CRPC अब भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिंता हो गए और Evidence Act अब भारतिय साक्ष अधिनियम होगा इन कानूनों के लागू होने के साथ ही इन में शामिल धाराओं का सीले नंबर भी वदल जाएगा भारतिय दंड सहिंता में 511 धाराएं थी लेकिन भारतिय न्याय सहिंता में 358 धाराएं ही रह गई हैं संशोदन के जर्ये इसमें 20 नए अपराध शामिल किये गई हैं 33 अपराधों में सजा बढ़ाई गई हैं CRPC की 484 धाराओं के बदले भारतिय नागरिक सुरक्ष सहिंता में 531 धाराएं रखी गई हैं नए भारतिय साक्ष अधिनियम में भी बदलाव किये गए हैं इसमें 170 नियम कानून तै किये गए हैं 24 कानून बदले गए हैं पॉड़ी में सावन में शुरू होने वाली कावर यात्रा की तैयारी को लेकर पॉड़ी जिले के पुलिस प्रशासन ने अपनी कमर कस ली है कामड यात्रा शुरू होने से पहले नीलकंट कामड शेत्र जहां पर फॉर्स देप्लॉइमेंट करने की तैयारी की गई हैं दरसल इस बार जिस तरह से चाधाम यात्रा में रिकॉर्ट और शृधालू पहुंचें उसे अंदाजवा लगाया जा रहा है कि कामड यात्रा में भी भारिश शृधालू आएंगे और जलाविशेक करने नीलकंट पहुंचेंगे हमारी पारकिंग्स की और लाइटिंग की और रोड्स की और जो प्रेश्ट्रिन चेलिए रास्ते हो उनकी जुए विवस्ताइं हो उसकी हम लोगों ने बात कर ली थी और उसमें संभगता कारवई इन घौ रही है कि उसके विए हम लोगों ने मांग कर लिए और आए अब आपको बताते हैं हरिद्वार में हर्की पैडी समेथ अन्य घाटों पर हुर्दंग करने वाले और अभद्र सोशल मीडिया पर रीज बनाने वालों पर पुलिस ने उनको चेतावने दिये हरिद्वार पुलिस की ओर स हर्की पैडी पर कहीं चितावनी के साइन बोर्द लगाए गए हैं जिसमें गंगास्नान करती हुई महिलाएं और बच्चों के फोटो वीडियो लेने और सोशल मीडिया पर रील बनाने को लिकर चिताया गया है आपको बता देते हैं कि कहीं शिरार्थी तत्व हर्की पैड पर सोशल मीडिया के लिए रील्स बनाते हैं जिसे परिवार के साथ गंगास्नान कर रहे कई शिद्धालों को आपत्ती भी होती है साइन बोर्ड लगाए गये हैं वो लोगों को बताया गया है कि आप कोई भी रील ना बना है यह धार्मिक प्लेस है यहाँ पर आस्ता के लिए लोग आते हैं और किसी की भी आस्ता को थेश पहुचाना किसी का उद्धेश नहीं होना चाहिए और इस साइन बोर्ड का इंप उसे लोगों को संदेश भी मिला है से राफ्टिंग शुरू हो जाएगी कि अधिस्तर यह कि 30 जून तक परमिट होता है कल तक राफ्टिंग थी कल क्लोज हो गया आज से राफ्टिंग बन देख सेप्टमबर में खुलेगी एक से पंदरा के बीच में खुलेगी जल जल इस्तर को देखते हुए एक से पंदरा के बीच में ननिताल के बितालगाट दिन दहाडे गुलदार दिखने से लोग दहशत में आ गए हैं बितालगाट के सेमल में एक दिन के वक्त में आपको बताएं कि गाउं के पास लेपड आ गया जिसके बाद गाउं के लोगों ने मिलकर गुलदार को वहां की मांग की है अलमूरा के सल्ट से खबर जहां पर एक बड़ा सड़क हाथसा हो गया है और बड़ा हाथसा और बड़ा होते होते टल गया है यह भी आपको बता देते हैं यहां पर जिमार के पास में रोड़वेश की बस खाई में जाने से बाल बाल बच गई है बड़ा हाथस रोड़वेश की बस सराई खेच से रामनगर आ रही थी तभी जिमार के पास में बेकावू हो गई गनिमत रही की बस खाई में नहीं गिरी इस तस्वीर आपको दिखा रहे हैं इंच भर की दूरी खाई से बस की बड़ा जानमाल का नुकसान होता रहत सटल गिरा कैलाश परवत के दर्शन के लिए अब भारत को चीन पर निर्भर नहीं रहना होगा असल में भारत की सर्जमी से ही चाइना में मौझूद कैलाश परवत के दर्शन कराई जाने का प्लान तयार हो गया है देखे रिपॉर्ट जिसकी कल्पना शायद ही किसी ने की अब साकार होने जा रहा है उत्राखंड सरकार इसी साल सितंबर से शिरद्धालों को कैलाश परवत के दर्शन कराने जा रही है चाइना के करीब ओल्ड लिपुलेख से विदेशी धर्ती पर मौझूद कैलाश परवत के दर्शन आसानी से होते हैं भरत से कैलाश परवत के दर्शनों के लिए नाभी धांग से करीब तीन किलोमीटर की चड़ाई चड़नी होगी फ्रशासन ने पहले ही तीन किलोमीटर के इस रास्ते को बना लिया है साथी कैलाश के दर्शनों के लिए ओल्ड लिपुलेख में एक विउपौइंट भी तयार किया जा रहा है चीन से तनापूर रिष्टों के कारण मान सरोवर यात्रा 2020 से बंद है दोनों देशों के बीच जिस तरह तलखी बढ़ रही है उससे आने वाले दिनों में भी यात्रा शुरू होने के आसार नहीं है जिस कारण भारते श्रद्धालू, कैलाश परवत और मान सरोवर चील के दर्शन नहीं कर पा रहे है मान सरोवर यात्रा के विकल्प में उत्राखन सरकार ने आदी कैलाश यात्रा शुरू की बावजूद इसके श्रद्धालू का मन भूले की धर्ती के दर्शन के लिए तरस्ता रह लेकिन अब उनके मन की मुराद पूरी होने जा रही है पारवती सरोवर के दर्शन करने के साथ ही हम आदी कैलाश के दर्शन कर सकते हैं यहां हम गुज्जी से नावी डांग के पास से हम ओम परवत के दर्शन भी कर सकते हैं ओल्ड लिपूलेक से कैलाश के दर्शन होने पर जहां बॉर्डर एलाके में नया परेटन का केंदर स्थापित होगा, भही आदी कैलाश, ओम परवत और पारवती लाल के दर्शनों के लिए आने वाले शिरत्धालों को भी नया धर्मिक केंदर मिल सकेगा। यही नहीं, 16,000 फीट की उचाई पर मौजूद इस स्थल से भोले के दर्शन होने पर चाइना पर भारत की मिर्भरता पूरी तरह खत्म भी हो जाएगी। निव्जेटीन के लिए पितौरागर से विजेव वर्धन उप्रिती की रिपोर्ट। पूरे देश में काफी कुछ बदलने जा रहा है, खासकर क्रिमिनल जस्थर्ट। इस सिस्टम में बड़ा बदलाव हो गया है, और इसी के मद्दे नजर ये उत्रा खंड में भी आज कारिक्रम का आयोजन आज किया गया है, जहां पर आज मुक्यमंति पुष्कर सिंग्धा में इस कारिक्रम में मौजूद है, आज इसे 1860 में बनी हुई IPC की जगा भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिंगता और 1872 के इंडियन एविदेंस आक्ट की जगा भारतिय साक्ष अधिनियम लेने जाएंगी, आज से लागू हो जाएगी, और आपके सभी ठानों में FIR भी नए सेक्शन्स में दर्ज की जाएंगी, सतेंद बर्तवाल हमारे साथ फोन लाइन पर इस समय मौझूद है और जानकारी के साथ, सतेंद बर्तवाल पुलस हैटकोर्टर में समय मुक्यमंतरी पुश्कर सिंग धामी मौझूद है, आज 1 जुलाई और आज के दिन से ही काफी कुछ, खासकर क्रिमिनल जस्टिस सिस्ट समय में बड़ा बदलाव देखने वाले हैं हम लोग, बिल्कुल जिस तरीके से पुरे के से आज नए कानून का लागो किया जा रहा है, क्योंकि रात को बाराव जी से खानून लागो हो गया था, और जितको लेकर हम बात करें, उत्राखन में मुक्यमंतरी पुश्कर सिंग पुलिस के साथ पुलिस के तमाम अधिकारी आपे मौज़ों दे रहे हैं और जानकारी दे रहे हैं पुलिस के जो करम चारी है उनको जी शुक्रियाब का सदेंदर बरतवाल जानकारी के लिए और आए बागे बढ़ते आपको बताते हैं मंगलोर उप्चुनाव के लिए प्रचार तेज हो गया है बीज़पी लगातार जनसंपर्क कर रही है वहीं बीज़पी ने मंगलोर परिवरतन युवा संबेलन का आहिजन भी किया जिसमें सैक्रों की संख्या में युवा उने हिस्सा लिया बीज़पी का दावा है कि इस बार वंगलोर सीट बीज़पी जीतने वाली है तो कि जनता बीज़पी के साथ है उप्चुनाव बीज़पी एक नया रिकॉर्ड बनाने जा रही है जीत कर अब की बार इस शेतर की जनता ने ये मन बढ़ा लिया है जो पिछली 30-35-40 सालों से कभी आजी जी कभी आजी अब की बार करतार सिंग बढ़ाना या के हमारे विधायक होंगे ये मन जया की जनता बना चुकी है कॉंग्रिस प्रत्याश्वी लगपत्थ बुटोला के पक्ष में प्रचार भी कर रहे हैं इस दौरान करन महारा ने बीज़पी उमीदवार राजेंद्र भंडारी को भगोडा प्रताश्वी कहा करन महारा ने कहा है कि उनके भागने के संकेत कॉंग्रिस को पहले ही मिल चुके थे जब उन्होंने राश्वती चुनाव के दौरान भाग नहीं लिया महीं बीज़पी का कहना है कि राजेंद्र सिंग्भंडारी प्रधानमंधि नरींद्र मोदी की जनकल्यान कारी मीतियों से प्रेरित होकर बीज़पी में शामिल हुए हैं आज उनको अपने आइडिलोजी का कोई केंड़ेट नहीं मिल एक भगोडे को उन्होंने टिकट दिया है सही और गलत का ये चुनाव है इसलिए भी ज़रूरी है मैं खुश हूँ कि कॉंग्रेस के सारे नित्र तो आज इस सीट पर काम कर रहा है और सब एकता के साथ काम करें मुझे लगता है परिणाम सुख़द होगा इस उट्चिनाव को जीतने जा रही है इसलिए कॉंग्रेस के यह अन्य लोग घबरा करके अनलगर बयानवाजी कर रही है यह बात इसलिए की जा रही है क्योंकि पिछले 20 सालों से नैनी ताल की जील गहराई लगातार इसकी कम होती जा रही है जो चिंता का विश्रय बन गया है रिपॉर्ट देखिए नैनी ताल में निर्मान का ये मलबा बारिश में जील में जाने लगा तेज बारिश की दौरान नैनी जील मिट्टी और गाज से भर रगी तो जील की गहराई भी तेजी से कब हो रही है वह इस्थानी लोगों को जील बचाने की चिंता होने लगी है ने बे अवैद निर्माण हो रहे हैं वो लोग क्या करते हैं कि निर्माण से जो मलवा जेनरेट होता है उसे उन नाले जो यहां पर नाले हैं और नौ जगों पर तो नदी की गहराई सिर्क 13 मीटर तक रहे गई है किनारों में तो ये कम होते जा रहा है तो सुरक्षात्मिक दिवार बनाने का काम भी विभाग के द्वारा किया गया था और जो मलवा है उसमें रोलर चला कर उसको समतली करण भी किया था और जिस तेज़े से जील में मिट्टी गाट भर रही है वो चिंता का सबब है क्योंकि अगर जील ही नहीं रही तो नैनिताल का क्या होगा क्योंकि परेचा की सुन्दर जील का दिदार करने दूर दूर से आते है निूजए टीम के लिए नैनिताल से पीरे दिपिष्ट की कवर पोड़ी से जहांपर एक महिला ने 11 लाख रुपे की धोकादड़ी करने वाले अंतराजिये ग्यांग के सदस्य को मतुरा से गिरफतार किया है शाते ठग ने महिला को दोगुना लोन सस्ती ब्यासदर पर देने के बाहाने महिला से 11 लाख रुपे ठग लिये थे पुलिस ने आरोपी हारुम को मतुरा से गिरफतार किया इसके बाद अब उसे जेल भेज दिया गया है जिला के द्वारा ये शिकायत की गए थी कि एक गैंग के द्वारा उनके सद 11 लाख की साइबर धोका धड़ी कर लिए है जांच करने के उप्रांथ हमने ये पाया कि ये गैंग मतुरा और मेवाद से ओपरेट करती है और ये लोगों को लोन दिलाने के नाम पर धोका धड़ी करते हैं रुद्र प्याग में कार्ती के स्वामी के मंदिर के दर्शन के लिए लगाए गए टैक्स का विरोध शुरू हो गया है वन विभाग के टैक्स को लेकर स्थानिय लोगों में खासी नाराज की देखने को मिल रही है रिपॉर्ट देखिए उत्राखंड में भगवान कार्ती के स्वामी का एक मात्रमंदिर रूद्र प्रयाग और चमोली जिले के बॉर्डर परिस्थे थे सालों से इस मंदिर की देखभाल और पूजा अर्चना दोनु जिलों के करीब 360 गाओं के लोग करते आए हैं जो भगवान कार्ती के को अपना कुल देवता भी मानते हैं क्रोच परवत परिस्थित कार्ती के स्वामी मंदिर तक पहुशने के लिए करीब 3 किलोमीटर का पैदल ट्रैक है जहां अब वन विभाग ने एक बैरियर लगा दिया है और मंदिर तक पहुशने के लिए वन शेत्र में शुल्क भी निर्धारित कर दिया है जिसमें रूतर प्रियाग और चमोली के पोखरी विकास खंड के लोगों के लिए 10 रुपए अन्य राज्यों के श्रधालवों के लिए 50 और विदेशी यातियों पर 100 रुपए का शुल्क लगाए गया है जिससे अब इस्थानिय लोगों ने कापी नाराद की जाहिर की है उधर बन्विभाग ने तर्क दिया है कि शुल्क से विकास कारी किये जाएंगे तो मंदर समीती का कहना है कि अगर एक महीने में धरातर पर विकास कारे नहीं दिखे तो विरोध किया जाएगा एक मास से जाला समय इनको दे रहा हूं और नहीं तो हम पहली अगस से इनके गेट पर जो इन्होंने वहां पर लगा रखा वहां पर बैठेंगे इनका बिरोध करेंगे और इनको किसी भी कीमत पर एक रुप्या भी वोशुल करने नहीं देंगे रुदरप्रयाग जनपत और पोखरी ब्लॉक चमोली के जो लोग हैं के लिए 10 रुपए का शुल्क और बाहरी लोगों के लिए 50 रुपए का एक न्यूंतम शुल्क रखा गया है इस शुल्क का इस्तमायल जो है यहाँ पे हम जो यात्रा व्यवस्था के लिए जो भी अवस्थापना विकास और जो स्थानिये लोगों को रुजगार देने के लिए किया जाएगा यदि वन्विभाग वसूले गया शुल्क सेश रधालवों के लिए सुविधा मुहया कराता है तो शायद किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी लेकिन विकास काम नहीं होने पर आमना सामना होने की उम्मीद है न्यूज एटीन के लिए सतेद बर्तवाल की निपॉर्ट मुक्यमंत्री पुष्टर सिंग धामी ने अपने क्यांप कार्याले में जन समस्याएं भी सुनी हैं और अपने ऑफिस स्टाफ को निर्देश भी दिये हैं जन समस्या या पर शिकायत जिस विभाग से संबंदित है जल्दी संबंदित विभाग को भेजी जाएगी और उस पर कारवाई होगी इस पर फीडबाक लिया जाए इसके साथी सीम ने सभी जिलों के डीम को निर्देश दिये हैं सभी डीम कम से काम एक घंटा जनता की समस्याओं को सुने मुक्यमंद्री पुश्टर सिंग धामी ने रविवार को सरकार में जिम्यदारी संभाल रह सभी दाइत्व धारियों से अपने आवास पर मुलाकात भी किये दाइत्व बांटने के बाद यह पहला मौका था जब मुक्यमंद्री ने एक साथ सभी डाइत्वधारीयों से मुलाकात की है इसमें CM ने सभी से विकासकारियों के जानकारी ली और दायतवधारियों से सरकार संगठन और जनता के बीच कोडिनेशन की भूमी का निभाने की अपील की दायतवधारियों ने मुख्यमंत्री का अभार जताया उनके नेच्वत्र में पार्टी लोकसभा चुनाव में पांचो सीटो पर हैट्रिक बनाने में कामियाब रही हमें कैसे काम करना चाहिए और किस परकार से हमारी अपने विभाग में या सरकार के काम में सहयूग हो सकता है उसके बारे में मार्जर्शन दिया इसके लावा सरकार और संग्ठन में भी हमारी का ऑबनकर रह सकती है इसके बारे भी उन्हें ने बताया और ये भी हमसा प्रिशा की है कि हम जहां अपने भागी कारे में सहयोग करें महीं पर सरकार के जो कारे हैं उनको जनता के तक ले जाएं सभी कारकरताओं ने दाइटो धारी मुक्यमंतरी का आभाज भी व्यक्ति आधन्यवाद किया कि उनकी नित्वत्त्यों में 5 कमल से उत्राखंण से गए हैं इसी प्रकार से जो सरकार के कारिक्रमों के क्रियान में दाइतो धारियों की भूमिका हैं वो और अधिक सारगर्विक तरीके से आगे बढ़ें और शेत्रों में जाएं लोगों की दिन समस्याओं को सौब करने में सहयोगी की भूमिका में रहें हमारे जितने भी दाइतो धारी हैं उनका संगठन और सरकार के साथ समन्वे किस परकार बना हुआ है और आगे और समन्वे जनता के बीच में हमारे जो हमारे दाइतो धारी है और संगठन के जो कारे करता है वो जनता के बीच में जाएं उन योजनाओं का लाव सामान्य चोड़ी सी ब्रेक लिए रुकना होगा जल दौटरी है